जो सुदर्शन चक्र चलाते हैं श्री कृष्ण जिनके हाथ में सुदर्शन चक्र है एक शण में चाहें उसका बद कर दे साड़े ग्यारे वरस तक ब्रज में रहे ठाकुर्जी और कभी भी कोई सस्त्र नहीं उठाये ठाकुर्जी ठाकुर्जी ब्रज में रहने वाले कृष्ण सिर्फ अपने हाथ में बांसुरी रखते हैं क्या रखते हैं? काई के लिए रखते हैं? कि ब्रज में ब्रज की भूमी पावन बसुंदरा ये युद्ध का इस्थल नहीं है ये प्रेम इस्थल है ब्रज जो है प्रेम की भूमी है जैसे कासी ज्ञान की भूमी है अयुध्या बैराग्य की भूमी है ब्रंदावन प्रेम की भूमी है जिने भगवान से सच्चा प्रेम चाहिए हो उनका आना जाना ब्रंदावन होना चोई लेकिन अट टूरिस्म की तरह नहीं है होटलों में रुकना, होटलों का खाना-खाना स्टाइल में आना, स्टाइल में जाना यह सप्रेम नहीं मिलेगा इससे तो सरफ टूरिज्म मिलेगा ब्रंदावन में जाने की एक अलग विधा है हमारे आचारियों से सीखो हमारे आचारे गण जब भी प्रज में प्रवेश करते हैं बहान सीमा से बहार छोड़ते अपना ब्रंदावन में आज बहानों की भीड है इतनी भीड है कि पैदल नहीं चल सकता कोई अच्छा किसी जिन में सामरत है वो भी चलना नहीं चाहते वो भी यही चाहते हैं कि ब्यार जी के पीछे ही मेरी गाड़ी रुके ब्यार जी के पीछे तो बहुत बड़ी बात है अगर आवसर मिल है तो ब्यार जी के सामने जाके गाड़ी रुके और फिर पूछे फिरी हो ब्यार जी आजाओं फिर ब्यार जी कॉल करके कहें आठी के आजा भाई अब मेरे फिरी हूँ अब मेरे पास कोई नहीं है एकदम खाली बैठाओं तेरा ही इंतजार कर रहा था आगया चपेटू आजाओ वो आगया तब ब्यार जी ने अपना परदा अपने आपाई खोला आजाया आजाया में लाला आया हो गया ब्यार जी के एकदम जस्ट पीछे गाड़ी रोकनी तीर्थ में जितना जादा हो सके उतना पैधल चलना चुई प्रभु मिलन को चालिये तैजमाया अभिमाओ जों जों पग आगे धरो कोटे नजग सामाओ एक एक कदम एक एक यग्य का फल देता है आपको जितना पैधल चलोगे तीर्थ में अच्छे एक बास सोचो अब हम लोग भी बहुत गाडियों में तो हमें भी चलना पड़ता है मजबूरी हो गई है लेकिन हमारा बच्पन पूरे पैधल भीता है उस ब्रिंदा बना है कहां से फोगला अश्रम से केशी घाट तक दुपैर के डेड़ बजे तांगो नहीं में लेगो नहीं तो बाद में नहीं देड़ बजे पुरा बजपन पैदल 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 तो इसका मतलब है हमने तुम जितना जीवन में तपस्या करोग है उतनी हमने एक साल के बच्पन में तपस्या कर लिया है वहाँ और साथ उसी का बल है कि किसोरी जी कह रही है बेटा अब तू कथा सुना तो आज ही कथा कह रहे है किसोरी जी की किरपा है आदनों कि योग में संत मातमा भी उतना पैदल नहीं चल पा रहे हैं क्योंकि इतनी बीड़ हो गई है बहुत संख्या हो गई लेकिन आपसे जो तीर्त यात्री हैं जो वह जा रहे हैं या प्रयाग में भी आ रहे हैं हम आपसे आज जोड़ के प्रार्थना करेंगे तीर्त में जब जाओ तो भगवान के सेवक बनके जाओ मालिक बन के बन जाओ चाहे तुम भगवान ने कितने भी बड़े बनाये हो पर जितने सुक्ष में रूप से जाओगे उतने ठाकुर जी तुमसे प्यार जादा करेंगे उन्हें पता भी न चलेगे दुनिया को पता भी नहीं चलना चाहिए कि कौन आया है